से सरुकार के मुद्दे हम लगातार उठते रहते हैं और सुनिया गांधी की तस्वीर इस वक्त आप देख रहे हैं और सुनिया गांधी की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं सुनिया गांधी राहुल गांधी वोट कास्ट करने के लिए पहुंचे हैं ये तस्वीर आप दे रहा हुए है राहुल गांधी और सोनिया गांधी अपना वोट कास्ट करने लिए यहाँ पर पहुंचे हैं वो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं राहुल भी साथ में मौझूद और वोट कास्ट करने के लिए वो पहुँचे हैं मद्दान करने के लिए सुनिया गादी और राहुल गांदी पहुँचे हैं वो तस्वीर हम दिखा रहे हैं आपको मनीश चुकलाज जी हमारे साथ लगातार बने को हैं मनीश भाई सबसे बड़ी बात किये चाहे राश्पती की बात करें चाहे सुनिया गांधी की बात करें राहु गांधी की बात करें आपको लगता है कि हर किसी को, चाहिए वो किसी भी कोने में हो, उसको इस जिम्मेदारी को, इस निर्वाहन को करना चाहिए? करना चाहिए? किसी को मिलता है, मतदान अवश्य करें, और मतदान ही वो, मतदान ही वो आपके पास साधन है, जिसके नाते से आप अपनी विचारों को प्रकट कर सकते हैं कि अमूग पार्टी से हम खुश है या दुखी है। करने के लिए गए हैं, तो क्या मैसेज जाता है? यह देखिए, यह दो दिन पहले कहा कि आठ लाग लगनौ में घर वाले परिवार वाले विजली संकट जे लेंगे। तो यह क्या विजली संकट और बात रही स्वास के अंपवंजी, स्वास में यहीं से स्वास मंतरी आते हैं। तो क्या बात करेंगे, यह सलक बिजली पानी की यह बात कर रहे थे, जनता देखिए, सब देख रही है, जनता सब आकलन कर रही है, और जनता इसी आधार पर वोट देने जा रही है, क्योंकि जनता ने मन बना लिया कि 10 साल में, सिवाए जुमले बाजी के नोंने कुछ नही किया, और 7 साल स्टर पडिश में प्रदेश में जी जो सरकार है, उसने आज उत्तर पडिश को 15 पडिश बना दिया, 60 नाग जो है बेरोजगार, नोजवान चाफरों के भविस के साथ गर कर वाड करने का काम, किसी पार्टी ने किसी सरकार ने किया थो भार दिन दा पार्ट का का कि यह समाचारपत्र मैं छपा है कि उतनी देर से इतनी देर बिजली नहीं रहेगी यानि रिप्एयर करने अच्या सूचना देखे अगर बिजली काटी जा रही किसी विशयित चेत्र में कोई रिपेयर की मेरशता होगी हाँ यह जरूर कह सकते हैं जिनके समय में बिजली जाती जादा थी आती कम थी और ये लखरों से कही है बाहर निकलें सुल्तानपुर प्रताफगर्ड पूर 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 एलाबाद मचली जहर हमेट कर रेकर जहां चुला हो रहे हैं तो 19 मार्ट 2017 के पहले 8 से 10 गंटे 11 गंटे से जादा बिजली नहीं आती थी ये पूछ ले और आपके कैमरा मैन अगर होंगे आपके तमाम रिपोर्टर ग्राउंड पर आज ही है और भी डिबेट हम लोगी 11 बज़े चलने वाली है एक सवाल जरूर पूछिएगा कि समाजवा अभी समिधान की बात कर रहे थे यह अरे ओबी सी एस्टी के आरच्छर पर डाका डाल रही है इंडिकेट बंदन और कह रहे हैं समिधान बाबा साम ने कहा था कि धर्म के अधर पर आरच्छर नहीं होगा लेकिन राहूल गादी अखिलेश यादो लालू परशाद यादो बार-बार कह रहे हैं कि मुसल्मानों को अर्चर देंगे मंता बनर जी ने 71 मुसलिम जातियों को बिसी बना दिया करनाटक में कॉंग्रेस ने सेव सईयक पठान को बिसी बना दिया यानि सीदे सीदे ओपीसी पर डागा डाल रहे हैं इंडिकर बंदन के लोग और इनको चा रहुल गांदी वोटकास्ट करने के बाद बाहर आए हैं सुनिया गांदी बाहर आई हैं कुछ कह रहे हैं मीडिया के सवालों उपर जरा सुनते हैं एक बार में जिस तरीके से उंगली में स्याही लगी उसको रूने यहाँ पर दिखाया वोटकास करने के बाद और वहां से वो आगे की लिए निकल गए हैं वो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं राहूल गांदी ने और सूनिया गांदी ने मद्दान किया है चटे च्रण में और दिखें यहाँ पर सेलफी एक तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं कि राहूल गांदी ने किस तरीके से अपनी मा के साथ वहां पर मद्दान के दुपर बाहर वहां पर सेलफी ली और उसके ब सबसे बड़ी कवरेज यहाँ पर लगातार जारी है सबसे तेज़ कवरेज यहाँ पर जारी है और ग्राउंड गिरो से हर तस्वीर हम अपने दर्शकों तक सबसे पहले पहुचा रहे हैं